केंद्र आरो के समिक्त करदेट सी लव अगरवाल मीडिया तुमाटलर तुनोर लाइव चुद्दा को भी सैंक्षन दे दिया है जिस एरिय में जिस प्रॉसेस से यूज करना चाहिए वह डिटेल भी हमने लोगों की निगाव में लाए हैं और उसका ओर्डर भी दिया जा चुका है जिसको हम जल्दी से जल्दी वो सप्टाइज हम लोगों के पास अवेलेबल होगी यह मैं पहले भी मैं आप लोगों को बताता रहा हूँ मैं फिर आप लोगों की नॉलिज में लाना चाहूंगा कि कुछ इंफरस्ट्रक्ट्टर रिलेटेड इशू से क्योंकि कई चीजे जो इंपोर्ट की जाती थी और इंपोर्ट बंद हो गया लेकिन देश व्याप जो लेवल पर इसके बारे में हाइस लेवल से डे टो डे मॉनिटरिंग करके आज हम उस सिचुएशन में हैं कि पर्सनल प्रोटेक्शन के थर्टी नाइन मेन फ्रेक्ट्टर देश में अवेलेबल हैं और उसके साथ ही अगर आप देखें कि आज से दो महीने पहले जो देश में स्थि यह जो स्टेट लेवल पर जो पी-पीज अवेलेबल थे उसके दुगने पीज़ यानि कि उसने ही क्वांटिट्ी में पीज हमने प्रोक्योर करकर आज हमने सपलाव भी स्टेट लेवल पर कर दिये हैं हम उसको अगभियन कर रहे हैं यह मैं आप लोगकी сстроि में इसलिए ल दिया जा रहा है एन 95 मास जैसे करीब 20 लाग मास देश में स्टेट लेवल पर अवेलेबल थे तो हमने पिछले दो महिने में करीब 20 लाग मास स्टेट को एडिशनल प्रोवाइड किये हैं और इसके साथ ही प्रोक्यूर्मेंट शुरू हो चुका है और हम आने वाले समय में सम ने प्लेस कर दिया है और उनका प्रोक्यूर्मेंट के इसाब से अब उनकी सप्लाइज भी आने वाले टाइम में शुरू हो जाएगी तो इस कंट्री जिस टाइप के इस चैलेंज को डील कर रही है उस चैलेंज को मैनेज करने के लिए हर तरह से हर यथा संभव तयारी करत के इन्फेक्शन के खत्रे को जेलते हुए हमारी सेवा कर रहे हैं तो उनसे किसी भी तरह का दुरवेवार वे हम सब के लिए नुक्सान दायक है हमारे लिए जरूरी है कि हमारी वर्कफोर्स पूरी मोटिवेटेड होकर हमें सपोर्ट दे आप सब को विदित होगा कि 5 एप कि जो धन्यवाद हमने लाइट जिलाकर किया है उस धन्यवाद को हम अपने एक्शन में भी कनवर्ट करें अगर एक भी इंस्रीडेंट देश में कहीं पर भी उनसे दुरवेहार की आती है तो चाहे हम सब लोग धन्यवाद दे रहे हैं बट उस इंस्रीडेंट के हाइलाइ अगर किसी को कोई भी डाउट हो किसी की फैमिली में किसी मैंबर को कोई शक हो कि अगर उन्हें कोई ये बिमारी हो सकती है उससे रिलेटेट सिम्टम्स हैं तो प्लीज हमारी हेल्प करें help us to help you is what I've been requesting all the time आप हमें बताएं कोई भी सिम्टम का अनुभव होने पर हम यथा संबव आप सब के साथ मिलके उस बिमारी का उसको टेस्टिंग करा के उसको कैसे हम निजात पा सकते हैं उस पर हमें collectively काम करना है इसमें किसी भी टाइप का doubt न रखें बहार आना बताना ब नहीं है आप सब की knowledge में है कि पूरा देश ही नहीं पूरी दुनिया इस लड़ाई से आज जूज रही है हम जितना collective होके इस लड़ाई को लडेंगे उतना ही बढ़ी है डंक समें से जीत पाएंगे और जैसे कि मानने मंतर जी कहते आ रहे हैं कि यह लड़ाई है जिसमें हम social vaccination का इस्तेमाल करना है social distancing के रूप में और इस लड़ाई के लिए आप सब से मेरी मिंती है कि हम अपने देश की तरफ से एक example पूरी दुनिया को यह दिखाएं कि देश मिलके लड़ा और इस लड़ाई से जीच चुका है धन्यवाद आइसी महर के तरफ से दो अपडेट है पहला अपडेट है टेस्टिंग के बारे में जैसे की बता है चुका कि वी कुरंटली हैव 213 लबरेटरी जाट इंट्रूटेश्टेश्टेश्टर इन पूलिक सेक्टर और शिच्टी सेवन लाब्स इन प्राइब लाइब शेवन प 92 सुस्पेक्टेट पैंड फिरिचन जिसमे से 5705 बारे में जैसा आपने देखा होनगा इसमर वेबसाइट में येस्टरेई भी एक्सटेश्टेश्टेश्टेश्टेश्टर इंट इस्ट्टेश्टेश्टर इन पूलिक सेथि एसम्टेटी लाइब इस्ट्सूर अट्य इससे पहले कि हम कुछ क्वेस्टन लें, दो छोटी अनॉंसमेंट हैं, हमारे फैनाइस मिनिस्टर ने, on 26th of March, अनॉंसमेंट किया था, प्रदान मंत्री, गरीव, कल्यान, योजना स्कीम का, under this particular scheme, रूपीज 2.80 क्रोड, 2.80 क्रोड have been withdrawn by 1.37 lakh employees from the EFO funds, the details are already there on the PIV website, the second announcement is about the amnesty of railways, media reports had been there about various railway protocols and prospective travellers by the trains. This premature reporting is leading to unnecessary and avoidable speculations, all concerns would be intimated at appropriate time. So first question from Nitendra. Sir, मेरा सवाल है, non-COVID patient को लेकर की, अदेश में करोडों ऐसे मरीज हैं, जिनको follow-up की जरुरत है, चाहे हो cancer के हो, TB के हो, या फिर brain tumor के हो, इस तरह की surgery हुई है, उनको follow-up किया जा रहा है, कई दिनों से वो अस्पताल नहीं जा पार है, उनको समझ में नहीं आ रहा है कि वो कहा जाएं, चुकिए health care worker भी संक्रमीत हो रहे हैं, तो ऐसे में कई लोग treatment भी नहीं दे पार हैं, तो ऐसे लोगों के लिए क्या contingency plan है? सेकेंड जो सारी का report है, आई सेमार सवाल है, सारी का जो report है, उसमें यह है कि 40% लोगों का कोई travel history नहीं, कोई contact history नहीं है, जो आपकी report है, तो उसका clarification जा जा जी. Sir, as far as जो हमारे बाकी patients हैं, जो आज या, जो हमारे लोग lockdown के स्थिति में घर पर हैं, उसके लिए हम लोगों ने, और साथ में state level पर भी बहुत सारे present चल रहे हैं, हम यह नहीं चाहते कि वह लोग बाहर निकलें, और किसी भी तरह से infection उनको लगे, तो उसके लिए हम लोग telemedicine और उस ताइब के different processes दो उनको support प्रोवाइड कर रहे हैं, हमने इससे पहले भी कहा है, essential surgeries के लावा, elective surgeries को postpone किया जाए, और बाकी time आप अपने घर पर रहते हुए, treatment through different ways, particularly using technology, आप उसको प्राप्त करें, दूसरा जैसे कि आपने ICMR की study के बारे में बताया, मैं फिर आप लोग की दिश्टी में लाना चाहूँगा, अगर देश में community transmission होगा, तो we will be the first one, हम ही आपको आके पहले बताएंगे, क्योंकि हमारे लिए जरूरी है कि हम आपकी knowledge में लाएं कि देश में community transmission हो चुका है, और इस कारणवश हम सब को extra और additional alert रहना पड़ेगा, मैं दो figures आप लोग की दिश्टी में लाना चाहूँगा, एक जैसे मैंने कहा कि अगर 16,000 टेस्ट कल हुए देश में, जो कि across the country हुए, उसमें करीब 320 ही positive आए, तो यानि कि 0.2% cases ही positive आए, दूसरा point मैं आप लोग की दिश्टी में लाना चाहूँगा, ये study जिसमें बताया गया है कि हमने अगर सारी cases, यानि कि respiratory illness के cases की random sampling अगर देश में की है, तो उसमें करीब 1.8% case positive आए हैं, तो इसमें आपको ये समझना होगा कि ये 1.8% positive जो cases आए हैं, these are from our VRDL labs, जो हमारी VRDL labs primarily उनी areas में located, जहां पर already cases पाए जा चुके हैं, इस study में आपको कहीं पर भी ये नहीं लिखाया कि ये ऐसे area में जहां single case भी नहीं पाया गया, तो ये उनी area में पाए गया हैं, जहां cases पाए गया हैं, very fact कि अगर ये study indicate करते हैं कि कुछ particular cases में contacts की travel history नहीं है, contact history नहीं है, तो it only needs further investigation कि हम उसकी contact history को further locate करें, और साथ में जैसे आप लोग की knowledge में इससे पहले भी मैं बता चुका हूँ, कुछ हमारे areas हैं जहां cases का number थोड़ा बढ़ जाता है, तो उन cases में कहीं बार contact tracing सही डंग से हो नहीं पाती, तो फिर में आप लोग की दृष्टी में लाना चाहूँगा, देश में अभी community transmission नहीं है, उतनी भै की इस्तीती नहीं है, लेकिन फिर भी हमें aware रहना है, हमें alert रहना है, और required do's and don'ts को follow करना है. I think it's more or less on the same lines, we can skip this question. Can I add on to that?